नमस्कार दोस्तों, मैं Gulab Thakur Unacademy के इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। हम लोग Socrates यानी ethics पेपर फोर्थ के पहली यूनिट जो है उसके थिंकर्स को देख रहे थे। थिंकर्स में हमने जो विचारक उठाए, पहले हमने इससे पहले चार्वाक दर्शन का अध्ययन किया। चार्वाक दर्शन के बाद हम पश्चिमी दार्शनिक Socrates का अध्ययन कर रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि पश्चिमी दर्शन में तीन प्रमुख दार्शनिक हुए, Socrates, प्लेटो और अरस्तु। तो सबसे पहले हम यहाँ पर Socrates का अध्ययन कर रहे हैं। Socrates के संबंध में मैंने पिछले वीडियोस में Socrates की ज्ञान मीमांसा के संबंध में चर्चा की। तो Socrates की ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत हमने देखा कि ज्ञान कैसे प्राप्त कर किया जा सकता है, ज्ञान प्राप्ति के स्रोत क्या हैं। तो उसके अंतर्गत हमने देखा कि Socrates ने प्रश्नोत्तर पद्धति दी और कहा कि संवाद प्रणाली के माध्यम से ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। अगला इसमें Socrates का जो सिद्धांत था, सद्गुणों की एकता का सिद्धांत, जिसमें उन्होंने बताया कि ज्ञान ही एकमात्र सद्गुण है और अन्य सभी जो सद्गुण हैं वो ज्ञान के ही विविध रूप हैं। इस प्रकार जो समस्त सद्गुण हैं वो वास्तव में ज्ञान के ही रूप हैं, तो इसे सद्गुणों की एकता का सिद्धांत कहा जाता है। तीसरा इनका विचार देखा शुभ की अवधारणा, जिसके अंतर्गत Socrates ने शुभ की अवधारणा दी और कहा कि जो भी चीज़ें आनंदप्रद हैं वही क्या है, शुभ है। जिनसे आनंद प्राप्त होता है, जो समाज कल्याण के लिए सही है, जो समाज की भलाई के लिए है, वे सभी चीज़ें शुभ हैं। ठीक है, तो ये Socrates की ज्ञान मीमांसा थी। आज मैं Socrates की तत्व मीमांसा की चर्चा करने वाला हूँ। Socrates की तत्व मीमांसा में जैसा कि मैंने पहले बताया कि तत्व मीमांसा अर्थात जिसके अंदर विभिन्न तत्वों का अध्ययन किया जाता है और दर्शन शास्त्र में ईश्वर, आत्मा, जगत, जीव, इन सबको तत्वों के रूप में लिया जाता है। तो जब भी हम ईश्वर के बारे में या आत्मा के बारे में या जगत के बारे में अध्ययन करते हैं तो उसे हम तत्व मीमांसा कहते हैं, और जब भी हम ज्ञान के बारे में अध्ययन करते हैं तो उसे ज्ञान मीमांसा कहते हैं। मीमांसा का अर्थ होता है जानना। तो जब भी हम ज्ञान के बारे में जानते हैं तो वो ज्ञान मीमांसा, जब हम तत्वों के बारे में जानते हैं तो वो तत्व मीमांसा। तो यहाँ मैं Socrates की तत्व मीमांसा के साथ साथ जो Socrates के कुछ महत्वपूर्ण कथन हैं, इन कथनों की भी चर्चा करूंगा। Socrates ने कुछ कथन दिए हैं, क्योंकि मैंने पहले ही वीडियो में आपको Socrates के पहले वीडियो में बता चुका हूं कि Socrates के द्वारा जो सिद्धांत दिए गए हैं वो किसी पुस्तक विशेष में नहीं दिए गए हैं। मतलब Socrates ने किसी पुस्तक की रचना नहीं की है कि आप वो पुस्तक पढ़ लें और Socrates के सिद्धांतों को आत्मसात कर लें।
Socrates के जितने भी विचार हैं वो उनके जो शिष्य रहे हैं प्लेटो, अरस्तु, इनके दर्शन में आपको देखने को मिलते हैं, क्योंकि प्लेटो अरस्तु ने ही Socrates के जो विचार हैं उनको आगे बढ़ाया है। तो आज हम Socrates की तत्व मीमांसा देख रहे हैं। तत्व मीमांसा में हम देखेंगे ईश्वर संबंधी विचार, आत्मा संबंधी विचार और जगत संबंधी विचार। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अन्य दार्शनिक ईश्वर के बारे में क्या कहते हैं, वहीं Socrates क्या कहते हैं, आत्मा के बारे में अन्य दार्शनिक क्या कहते हैं, तो Socrates का क्या मत है, जगत के संबंध में भारतीय दर्शन क्या कहता है, Socrates क्या कहते हैं, है। तो लगभग यहाँ हम देखेंगे तत्व मीमांसा में कि जो Socrates का दर्शन है तत्व मीमांसा के संबंध में, वो भारतीय दर्शन से काफ़ी मेल खाता है। ये नहीं कह सकते कि पूर्ण रूप से मेल खाता है, पर काफ़ी हद तक भारतीय दर्शन से वो मेल खाता है। तो हम Socrates की तत्व मीमांसा प्रारंभ करते हैं। तो Socrates की तत्व मीमांसा के अंतर्गत हम सबसे पहले Socrates का ईश्वर विचार, जगत विचार और आत्मा विचार देखेंगे, है ना। तो अगर मैं बात करूं Socrates के ईश्वर विचार के संबंध में, तो Socrates कहते हैं कि साहब ईश्वर एक है। यानी हम बात करें तो Socrates ने एकेश्वरवाद का समर्थन किया है। देखिए, ईश्वर के संबंध में दो कंसेप्ट चलते हैं, पहला तो एक ईश्वरवादी, दूसरा अनीश्वरवादी। ईश्वरवादी जो ईश्वर की सत्ता को स्वीकार करते हैं, उन्हें कहा जाता है ईश्वरवादी। दूसरा है अनीश्वरवादी, जो ईश्वर की सत्ता को स्वीकार नहीं करते। तो सबसे पहले तो मैं अगर आप कहें कि Socrates किस श्रेणी में आएंगे, तो Socrates ईश्वरवादियों की श्रेणी में आएंगे, क्योंकि वो ईश्वर को स्वीकार करते हैं। उसके बाद ईश्वरवादी अनीश्वरवादियों के बाद आते हैं एकेश्वरवाद और बहुदेववाद। एकेश्वरवाद मतलब जो मानते हैं कि ईश्वर एक है, परम सत्ता एक है। बहुदेववाद जो मानते हैं कि ये सत्ताएं अलग अलग हैं, जैसे कि हिंदू धर्म में बहुदेववाद का पालन किया जाता है, अलग अलग ईश्वरों की पूजा की जाती है। जैसे कि आपको पता तैंतीस करोड़ देवी देवताओं की भारत देश में पूजा होती है, इसे कहा जाता है बहुदेववाद। Socrates एकेश्वरवादी थे, मानते थे कि परम सत्ता एक है और उस परम सत्ता को प्राप्त करने के अलग अलग धर्मों में अलग अलग मार्ग बतलाए गए, किंतु अंततः सभी मार्गों का उद्देश्य क्या है? उस परम सत्ता की प्राप्ति।
तो इन्होंने परम सत्ता को एक माना और अलग अलग देवी देवताओं की पूजा करने के स्थान पर ये कहते थे कि एक परम सत्ता को स्वीकार करना चाहिए और उस परम सत्ता का साक्षात्कार किस माध्यम से होगा, तो ये कहते थे ज्ञान के माध्यम से। अच्छा देखिए, ईश्वर प्राप्ति के अलग अलग मार्ग बताए गए, जैसे हिंदू धर्म में ईश्वर प्राप्ति के अलग मार्ग बताए, भक्ति मार्ग, ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग, है ना। कुछ लोग कहते हैं कि आप अच्छे कर्म कीजिए ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी। कुछ लोग कहते हैं कि भाई आप ईश्वर की भक्ति कीजिए तो ईश्वर खुद भक्त पर कृपा करने के लिए स्वयं प्रकट हो जाएगा। तो तीसरा ज्ञान मार्ग कि भाई आप ज्ञान की प्राप्ति कीजिए तो आपको उस वास्तविक ईश्वर का साक्षात्कार हो जाएगा। तो अगर यहाँ मैं बात करूँ तो socrates ज्ञान मार्ग के समर्थक हैं। socrates कहते हैं कि भाई ज्ञान के माध्यम से ही उस परम सत्ता, उस ईश्वर का साक्षात्कार किया जा सकता है। तो यहाँ पर socrates ने अपने ईश्वरवादी विचारों में जो कहा है कि वो कहते हैं कि भाई ईश्वर एक है, यानी वो जो परम सत्ता है वो एक है। अलग अलग धर्मों में उसकी प्राप्ति के लिए अलग अलग मार्ग बतलाए गए हैं, लेकिन सभी धर्मों में जो मार्ग बतलाए गए हैं उन मार्गों का अंतिम उद्देश्य उस परम सत्ता की प्राप्ति है। और वो कहते हैं कि उस परम सत्ता को अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए ज्ञान मार्ग सबसे प्रमुख मार्ग है। वो कहते हैं ज्ञान के माध्यम से ही मनुष्य उस परम सत्ता को या उस परम सत्ता का साक्षात्कार कर सकता है। तो ये था socrates का ईश्वर विचार। ठीक है, अगले अगर हम बात करें आत्मा विचार में, तो socrates का जो आत्मा विचार है वो भारतीय दर्शन से काफी मिलता है। भारतीय दर्शन में माना जाता है कि आत्मा अजर अमर है, आत्मा को कभी भी नष्ट नहीं किया जा सकता है। जिस प्रकार मनुष्य अपने वस्त्र बदलता है उसी प्रकार आत्मा शरीर बदलती है। मृत्यु जो होती है वो शरीर की होती है, आत्मा की मृत्यु नहीं होती है। तो उसी प्रकार socrates भी अपने आत्मा विचार में कहते हैं कि भाई जो आत्मा है वो अजर अमर है और जो हमारे शरीर में निवास कर रही है आत्मा, उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। आत्मा ऐसे शरीर का बार बार धारण करती है और ये जो शरीर होता है ये स्थायी नहीं होता है, किंतु जो इसके अंदर आत्मा निवास करती है वो स्थायी है।
तो जैसे कि भारतीय दर्शन या हम बात करें हिंदू दर्शन में कहा गया है कि आत्मा स्थायी है, अजर अमर है, ना तो उसे कोई नष्ट कर सकता है, ना ही उसे कोई परिवर्तित कर सकता है। तो socrates ने भारतीय दर्शन के समान आत्मा को अजर अमर और स्थायी माना। जैसे कि मैंने इसके पहले जो चार्वाक आपको पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि चार्वाक आत्मा के अस्तित्व को ही स्वीकार नहीं करते। चार्वाक कहते हैं केवल चेतना है, आत्मा जैसा कुछ नहीं है। वहीं socrates कहते हैं कि नहीं साहब, आत्मा है और आत्मा कैसी है, अजर अमर है। इसीलिए आपको ध्यान हो जो मैंने पहले बताया था कि socrates को जब मृत्युदंड दिया गया तो उन्हें जब जहर का प्याला दिया गया तो उनके शिष्यों ने भी socrates से कहा कि ये जेल तोड़कर भाग चलते हैं। जेलर भी उनके समर्थन में था, जेलर ने भी उनको ये कहा कि भाई आप भाग जाइए। तब socrates ने कहा कि ये जहर का प्याला मेरे शरीर को नष्ट कर सकता है, मेरी आत्मा को नष्ट नहीं कर सकता है। मतलब socrates का ये मानना था कि भाई आत्मा अजर अमर है, आत्मा का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो ये था socrates का आत्मा विचार। ठीक है, इसके बाद हम बात करेंगे socrates के जगत संबंधी विचारों की। तो जगत संबंधी विचारों में socrates कहते हैं जो जगत है ये वास्तविक है। अच्छा, यहाँ भी मैं आपको बता दूं कि जगत संबंधी विचारों में भी दो पक्ष चलते हैं। कुछ लोग इस जगत को वास्तविक मानते हैं, कुछ लोग इस जगत को मिथ्या मानते हैं। जैसे कि मैं बात करूं शंकराचार्य, भारतीय दर्शन में शंकराचार्य एक महान विद्वान हुए हैं और उनका अद्वैतवाद जो सिद्धांत है उसके अंतर्गत वो मानते हैं कि ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्यम जीवो ब्रह्मा नापरा, अर्थात एकमात्र जो सत्य है वो ब्रह्म है। ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्यम, जगत क्या है, मिथ्या है। आपको ये जो संसार जो दिखाई दे रहा है वास्तव में ये नहीं है, आपको अज्ञान के कारण ये संसार दिखाई दे रहा है। तो वो जगत को मिथ्या मानते हैं, भ्रम मानते हैं। वहीं जो दूसरे विचारक हैं वो जगत को वास्तविक मानते हैं। तो अगर socrates की बात करें तो socrates दूसरे विचारकों में सम्मिलित है, वो शंकराचार्य से सहमत नहीं है। socrates इस संसार को वास्तविक मानते हैं और ये कहते हैं कि इस संसार के वास्तविक स्वरूप को जानने के लिए, इस संसार को समझने के लिए हमें अपने अंदर के अज्ञान को हटाना होगा और इस अज्ञान को हटा कर ही हम इस जगत को, इस संसार को, इस संसार की वास्तविकता को समझ सकते हैं।
क्योंकि socrates कहते हैं इस जगत को किसी एक सिद्धांत की परिधि में नहीं बांधा जा सकता, किसी एक सिद्धांत के आधार पर आप इस जगत को नहीं समझ सकते हैं। अगर इस जगत को समझना है तो हमें आत्म अनुसंधान करना पड़ेगा, आत्म साक्षात्कार करना पड़ेगा। तो जब हम आत्म अनुसंधान, आत्म साक्षात्कार करेंगे तब हमें ज्ञान की प्राप्ति होगी। तो इस ज्ञान की प्राप्ति से हमारे अंदर का जो अज्ञान है वो समाप्त हो जाएगा। और जब हमारे अंदर का ज्ञान समाप्त होगा, हमारे अंदर का जो अज्ञानता है वो समाप्त होगी, तब हम इस संसार के, इस जगत के वास्तविक स्वरूप को जान पाएंगे, हम इस संसार के वास्तविक स्वरूप को समझ पाएंगे। तो socrates इस संसार, इस जगत को वास्तविक मानते हैं और इस संसार, इस जगत को जानने के लिए कहते हैं कि अपने अंदर के अज्ञान को समाप्त कीजिए। और जब आप अपने अंदर के अज्ञान को समाप्त कर देंगे तो इस संसार के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान हो जाएगा। और वो इस संसार को वास्तविक मानते हैं और कहते हैं कि जगत उतना ही सत्य है जितना कि जीव का अस्तित्व, यानी जितना कि हमारा अस्तित्व सत्य है कि हम हैं, उतना ही ये ये भी सत्य है कि ये जगत है, ये संसार है। ठीक है, तो ये थे socrates की तत्व मीमांसा, जिसमें हमने socrates का ईश्वर विचार देखा, आत्मा विचार देखा और जगत विचार। तो एक बार शॉर्ट में हम इनका रिवीजन कर लेते हैं। ईश्वर विचार में socrates कहते हैं कि भाई ईश्वर अर्थात वो परम सत्ता एक है और उस परम सत्ता को प्राप्त करने के लिए अलग अलग धर्मों में अलग अलग मार्ग बतलाए गए हैं, किंतु उन सभी मार्गों का अंतिम उद्देश्य एक ही है, उस परम सत्ता की प्राप्ति करना। आगे वो कहते हैं कि बहुदेववाद का वो विरोध करते हैं, उस परम सत्ता को एक मानते हैं। दूसरा उनका आत्मा विचार, जिसमें वो कहते हैं कि आत्मा अजर अमर है, आत्मा का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। जिस प्रकार से मनुष्य अपने वस्त्र बदलता है, उसी प्रकार आत्मा नए नए शरीर का वर्ण करती है, शरीर बदलती रहती है, मृत्यु शरीर की होती है, आत्मा का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
तीसरा जगत विचार, वो जगत को वास्तविक मानते हैं और वो कहते हैं अगर आप इस जगत को जानना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने अंदर के अज्ञान को समाप्त कीजिए। और इस अज्ञान को समाप्त करने के लिए वो आत्म अनुसंधान की बात करते हैं, आत्म परीक्षण की बात करते हैं कि आप आत्म परीक्षण कीजिए। आत्म परीक्षण के माध्यम से आप अपने अंदर के अज्ञान को समाप्त कर देंगे और जैसे ही आपके अंदर का अज्ञान समाप्त होगा आपको इस जगत के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान हो जाएगा। तो ये Socrates की तत्व मीमांसा थी। ठीक है, तत्व मीमांसा के साथ साथ जैसा कि मैंने बताया था कि Socrates के कुछ महत्वपूर्ण कथन भी रहे हैं। इन महत्वपूर्ण कथनों के संबंध में भी थोड़ा मैं आपको चर्चा करूंगा, क्योंकि कई बार एग्जाम में ये महत्वपूर्ण कथन आ जाते हैं और फिर आपको Socrates के ही परिप्रेक्ष्य में इनका विस्तार से वर्णन करना पड़ता है। हालांकि यदि आपने Socrates को पढ़ लिया है, जैसा कि हम लोगों ने Socrates की ज्ञान मीमांसा भी पढ़ ली है और तत्व मीमांसा भी पढ़ ली है, तो आपको इनके संबंध में अगर लिखने के लिए आ जाएगा तो आप आसानी से इसको लिख सकते हैं। किंतु कुछ कीवर्ड्स हैं तो मैं थोड़ा थोड़ा शॉर्ट में इनकी हर कथन की चर्चा कर दूंगा। जैसे कि पहला कथन चार्वाक कहते हैं कि आप कुछ नहीं जानते, इस बात का ज्ञान ही केवल सत्य ज्ञान है, है ना? तो इस कथन के संबंध में चार्वाक सॉरी Socrates का ये कहना था कि जब तक मनुष्य इस बात को स्वीकार नहीं कर लेता है कि वो कुछ नहीं जानता, तब तक वो ज्ञान प्राप्ति का प्रयास नहीं करेगा। और चूंकि संसार में बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इन समस्त चीज़ों का ज्ञान एक मनुष्य को एक समय में नहीं हो सकता है। अतः सबसे पहले मनुष्य को ये स्वीकार करना चाहिए कि वो कुछ नहीं जानता। जब वो ये स्वीकार कर लेगा तो वो आत्म अनुसंधान करेगा, आत्म साक्षात्कार करेगा, वो ज्ञान प्राप्ति का प्रयास करेगा। ठीक है। दूसरा कथन है, वैसा जीवन जिसमें परीक्षाएं ना ली गई हों जीने योग्य नहीं है। तो यहां Socrates का कहना है कि जीवन में आपको विभिन्न प्रकार की समस्याएं आएंगी और जब आप उन समस्याओं का समाधान करेंगे तो आपको नए ज्ञान की प्राप्ति होगी। तो Socrates कहते हैं कि जब तक आपके जीवन में समस्याएं नहीं आएंगी तब तक आप उनके समाधान नहीं खोजेंगे, समाधान नहीं खोजेंगे आपको नवीन ज्ञान की प्राप्ति नहीं होगी। तो कहते हैं कि अगर आपके जीवन में परीक्षाएं नहीं ली गई हैं तो आपका जो जीवन है वो जीने योग्य नहीं है।
तीसरा जो है उसमें socrates कहते हैं दुनिया में केवल एक चीज जो अच्छी है ज्ञान, और केवल एक चीज जो बुरी है वो अज्ञान है ना। तो जैसा कि मैंने बताया था कि socrates का मानना है कि भाई ज्ञान ही एक प्रमुख सद्गुण है और अन्य सभी सद्गुण ज्ञान के ही विविध रूप है। और socrates कहते हैं एकमात्र जो पाप है वो क्या है? अज्ञान है, है ना। अगला जो कथन है इसमें वो कहते हैं मैं किसी को कुछ नहीं पढ़ा सकता, मैं केवल उन्हें सोचने पर मजबूर कर सकता हूँ। मतलब आप किसी व्यक्ति को पूरा ज्ञान ट्रांसफर नहीं कर सकते, वो व्यक्ति को खुद ही ज्ञान प्राप्त करना होगा। वो ज्ञान प्राप्त कैसे करेगा? प्रश्नोत्तर पद्धति के माध्यम से, संवाद के माध्यम से वो ज्ञान प्राप्त करेगा। तो socrates कहते हैं कि आप किसी को पूरा पढ़ा नहीं सकते, पूरा ज्ञान नहीं दे सकते, ज्ञान उसे ही प्राप्त करना है। जब तक वो प्रश्न नहीं पूछेगा तब तक उसे ज्ञान की प्राप्ति नहीं होगी। अगला socrates का कथन है कि हर एक व्यक्ति दयालु बने, क्योंकि हर व्यक्ति एक कठिन लड़ाई लड़ रहा है। मतलब हमें ये समझना चाहिए कि जो परेशानियां हम फेस करते हैं, जो समस्याएं हम फेस करते हैं, वो सभी लोग कर रहे हैं। तो अतः हमें सबके साथ दयालुता का भाव रखना चाहिए। हमें वही भाव रखना चाहिए जो भाव हम दूसरों से अपेक्षा करते हैं कि दूसरे हमारे लिए रखें। ठीक है। अगला कथन है अपने आप को जानने के लिए अपने बारे में सोचें। मतलब इस कथन में socrates आत्म अनुसंधान की बात कर रहे हैं, आत्म साक्षात्कार की बात कर रहे हैं कि प्रत्येक मनुष्य को आत्म साक्षात्कार करना चाहिए। अगला कथन है सुदृढ़ मानसिकता वाले लोग सिद्धांतों एवं उद्देश्यों की चर्चा करते हैं। सामान्य मानसिकता वाले लोग घटनाओं की चर्चा करते हैं तथा कमजोर मानसिकता वाले लोग लोगों की चर्चा करते हैं। यहाँ ये कहते हैं तीन प्रकार के लोग होते हैं। एक सुदृढ़ मानसिकता, वो सिद्धांतों पे चलते हैं, उद्देश्यों की बात करते हैं। सामान्य मानसिकता वाले लोग घटनाओं की, कि ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था, घटनाओं की बात करते हैं। और जो कमजोर मानसिकता वाले लोग हैं वो लोगों की चर्चा करते हैं, उसने ऐसा किया, इसने ऐसा किया। तो मनुष्य को सुदृढ़ मानसिकता वाला बनना चाहिए, सिद्धांतों की बात करना चाहिए, उद्देश्यों की प्राप्ति की बात करना चाहिए, है ना। अगला है मित्रता करने में धीमे रहें, लेकिन जब एक बार मित्रता हो जाए तो दृढ़ एवं सतत बने रहें। अर्थात socrates कहते हैं कि हमें वैसे ही लोगों से मित्रता करना चाहिए जो हमारे जैसे स्वभाव का, जो हमारे जैसी विचारधारा का हो। तो कम ही लोग ऐसे आपको मिलेंगे जो आपके जैसे हैं। तो मित्रता करने में धीमे रहिए, पहले आप परीक्षण कर लीजिए कि वो आपके जैसा है या नहीं है। किंतु अगर एक बार मित्रता हो गई तो फिर हमेशा उसे निभाना चाहिए, उस मित्रता को हमेशा बनाए रखना चाहिए। ठीक है, आगे अगले कथन में socrates कहते हैं किसी भी तरह के तरीकों को अपनाकर विवाह करें। अगर आपको अच्छी पत्नी मिलती है तो आप खुश हो जाएंगे, और यदि आपको बुरी पत्नी मिलती है तो आप दार्शनिक बन जाएंगे। तो socrates को उनकी पत्नी की कभी भी जीवन में जमी नहीं। कहा जाता था कि socrates की पत्नी काफ़ी झगड़ालू और तेज थी। तो ये socrates का कथन उनके जीवन अनुभव पर आधारित है कि अगर आपको अच्छी पत्नी मिलती है तो आप घर गृहस्थी के कामों में लगे रहेंगे, और ख़राब पत्नी मिलती है तो आप घर से बाहर निकलकर दुनिया, संसार, जगत, ईश्वर, आत्मा, इन सब के बारे में सोचेंगे, चिंतन करेंगे, विचार करेंगे, तो आप दार्शनिक बनेंगे। मतलब यहाँ ये कहा गया कि अगर आपको अच्छी पत्नी मिलेगी तो आप इस सांसारिक जीवन में उलझे रहेंगे, अगर खराब पत्नी मिलती है तो आप इस गृहस्थ जीवन के बाहर भी चर्चा करेंगे, अन्य चीज़ों की खोज करेंगे, अनुसंधान करेंगे, तो आप एक दार्शनिक बन जाएंगे। तो विवाह जरूर करें, ये socrates कहते हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, है ना, ये आप मेरा व्यक्तिगत विचार नहीं है, socrates का विचार है। ठीक है, नेक्स्ट है शिक्षा अग्नि को प्रज्वलित करने जैसा है, बर्तन भरने जैसा है। मतलब इस कथन में socrates कहते हैं कि अगर आप किसी को सिखला रहे हैं, किसी को कुछ ज्ञान दे रहे हैं, तो आप केवल उसे एक दिशा दे रहे हैं, आप पूरा ज्ञान उसे नहीं दे सकते हैं, उसे ज्ञान स्वयं प्राप्त करना है। जैसे कि इसके पहले के कथन में उन्होंने बताया कि आपको प्रश्न करना पड़ेगा, संवाद करना पड़ेगा, तब आपको ज्ञान प्राप्त होगा। कोई भी व्यक्ति पूरा ज्ञान आपको एज it is नहीं दे सकता है, है ना। तो ये कहते हैं अगर आप किसी को शिक्षित कर रहे हैं तो आप केवल एक अग्नि को प्रज्वलित कर रहे हैं, एक ज्वाला जला रहे हैं उसके मस्तिष्क में। आप उसके मस्तिष्क को पूरा भर नहीं रहे हैं, पूरा ज्ञान आप उसको नहीं दे सकते, है ना। आगे अगले कथन में socrates कहते हैं जो व्यक्ति अपने पास होने वाली चीज़ों से संतुष्ट नहीं है वह उसे भविष्य में मिलने वाली चीज़ों से भी संतुष्ट नहीं होगा। मतलब socrates कहते हैं कि भाई जो आपके पास है आप उससे संतुष्ट रहिए, अगर आप उससे संतुष्ट नहीं है तो फिर आगे आपको जो चीज़ें मिलेंगी आप उससे भी संतुष्ट नहीं होंगे, आप और प्राप्त करना चाहेंगे, हमेशा प्राप्त करना चाहेंगे। इसके संबंध में एक था कि socrates को एक बार दूसरे राष्ट्र से ऑफर आया कि आप हमारे देश आ जाइए और हम आपको बहुत बड़ा पद प्रदान करेंगे हमारे राष्ट्र में और बहुत सारा धन देंगे और ऐशो आराम की वस्तुएं देंगे। तो socrates ने कहा था तब socrates ने उनको प्रत्युत्तर देते हुए कहा कि मैं यहाँ पर खुश हूँ, झरने के पानी से मेरी प्यास बुझ जाती है, खाने योग्य या भूख मिटाने योग्य मुझे भोजन मिल जाता है और तन ढकने के लिए एक कपड़ा मेरे पास है जो कि किसी मनुष्य के लिए पर्याप्त है, है ना। तो ऐसा socrates ने उस व्यक्ति को जवाब दिया था। ठीक है, अगला है, आपका दिमाग आपका उपदेशक है, यह हमेशा परिवर्तन से मुक्त रहना चाहता है, दर्द से मुक्त, जीवन मृत्यु के झंझटों से मुक्त, किंतु परिवर्तन ही संसार का नियम है और कोई भी मान्यता इस सच्चाई को टाल नहीं सकती। इस कथन में socrates का ये कहना है कि भाई हमारा जो मस्तिष्क होता है या जो मनुष्य का जो मस्तिष्क होता है वो कभी भी परिवर्तन के झंझटों में नहीं पड़ना चाहता। उसे लगता है कि जो चीज़ जैसी चल रही है वैसी ही चलती रहे, तो उसे ज़्यादा प्रयास ना करना पड़े, परेशानियां ना उठाना पड़े। लेकिन परिवर्तन संसार का नियम है, ये आपको स्वीकार करना पड़ेगा। तो जो व्यक्ति इस बात को स्वीकार कर लेता है उसका जीवन सरल हो जाता है। नेक्स्ट कथन है socrates का कि कभी कभी आप दीवारें दूसरों को दूर रखने के लिए खड़ी नहीं करते, बल्कि इसलिए खड़ी करते हैं कि आप ये देखने की कोशिश करते हैं कि इसे तोड़ने का प्रयास कौन करता है। मतलब कई बार जो हम लोगों से डिस्टेंस बनाते हैं तो इसलिए नहीं बनाते हैं कि हम उनसे दूर जाना चाहते हैं, हम इसलिए बनाते हैं कि हम ये देखना चाहते हैं कि आगे चल के हमारे पास कौन आता है, है ना। तो यहाँ इस कथन में कहते हैं कि हम अपने लोगों को पहचानने के लिए दूरियां बनाते हैं। कई बार हम जानबूझ के लोगों को बहुत दिनों तक कॉल नहीं करते, मैसेज नहीं करते, तो हम उनसे दूरी नहीं बनाना चाहते। हम ये देखना चाहते हैं कि कौन व्यक्ति हमें आगे चल के कॉल करता है, कौन व्यक्ति हमें आगे चल के मैसेज करता है, मतलब वही व्यक्ति हमारा वास्तव में अपना है। ठीक है, अगला जो कथन है socrates का कि ज्ञान ही अच्छाई है और अज्ञान ही बुराई है, है ना। तो socrates कहते हैं भाई अज्ञानता पाप है और ज्ञान एक ऐसी चीज है जो सभी प्रकार की समस्याओं या सभी प्रकार की बुराइयों को समाप्त कर सकता है। तो इस कथन का ये अर्थ है। अगला कथन है संतोषी प्रकृति का धन है और भोग विलासिता कृत्रिम गरीबी। इस कथन में socrates कहते हैं कि भाई जो व्यक्ति संतोषी प्रवृत्ति का है वो धनी है और जो व्यक्ति भोग विलासिता करना चाहता है वो कृत्रिम रूप से गरीब है, क्योंकि उसे हमेशा कुछ न कुछ चीज़ों की कमी बनी ही रहेगी। आप आज कोई लेटेस्ट मोबाइल खरीदेंगे, कल दूसरा लेटेस्ट मोबाइल आ जाएगा, परसों उससे अच्छा आ जाएगा, यानी आप फिर हमेशा गरीब बने रहेंगे। जो व्यक्ति संतोषी है नोकिया का जो मोबाइल चला रहा है ग्यारह सौ, आज भी वो वास्तव में अमीर है, क्योंकि वो संतोषी है, है ना। अगले उसमें socrates कहते हैं परिवर्तन का रहस्य है कि आप पुरानी चीज़ों से लड़ना छोड़ दें और नई चीज़ों के निर्माण में अपनी ऊर्जा लगाएं। ठीक है, कि जो पुरानी चीज़ें हो चुकी हैं उनके बारे में आप विचार ना करें, क्योंकि उनके बारे में विचार करने से कुछ भी परिवर्तित नहीं होने वाला। अब जो नई चीज़ें हैं, जो नए कार्य हैं, आप उनमें अपनी ऊर्जा लगाएं, उनमें अपना ध्यान केंद्रित करें। तो मैं कई छात्रों को कहना चाहूँगा इस socrates के इस कथन के माध्यम से, कई छात्र मेरे पास आते हैं जो अपनी पिछली परेशानियां बताते हैं, सर हमारे साथ ऐसा हुआ था, बार बार वो चीज़ दिमाग में आती है, हमारे परिवार में ऐसा हुआ था, मेरे साथ किसी ने ऐसा कर दिया था। इन सब चीज़ों को हटा दीजिए दिमाग से, क्योंकि इनके बारे में सोचकर अब आप कुछ परिवर्तित नहीं कर सकते। केवल आप विचलित रहेंगे, मानसिक कुंठा आपके दिमाग में बनी रहेगी, मानसिक परेशानियां बढ़ेंगी और ये मानसिक परेशानियां आपके व्यवहार में दिखाई देंगी, जो आपकी पढ़ाई, आपके सामाजिक जीवन, आपके सामाजिक संबंध, आपकी क्रियाएं, इनको दुष्प्रभावित करेगी। तो अब आप आगे जो चीज़ें आने वाली हैं, आगे जो जीवन में चुनौतियां आने वाली हैं, आगे जो लक्ष्य आने वाले हैं, आगे जो लोग आने वाले हैं, उन पर ध्यान केंद्रित करें, उन पर ऊर्जा लगाएं, तब आप पाएंगे कि आप एक बेहतर मनुष्य बन रहे हैं। जब तक आप इन पुरानी चीज़ों से लड़ते रहेंगे, झगड़ते रहेंगे, इनमें ऊर्जा केंद्रित करते रहेंगे, इनमें ऊर्जा आप बर्बाद करते रहेंगे, तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, है ना। तो ये विशेष रूप से इस कथन को आप अनिवार्य रूप से पालन करें अगर आप एक जीवन में बेहतर मनुष्य बनना चाहते हैं। अगला जो socrates का कथन है कि ज्ञान को धन से ज़्यादा महत्वपूर्ण समझें, क्योंकि ज्ञान शाश्वत है और धन क्षणभंगुर है, है ना। यानी इस कथन के माध्यम से socrates कहते हैं भाई नॉलेज सोसाइटी, आज नॉलेज ही क्या है, धन है। जो ज्ञान है वही धन है, क्योंकि ज्ञान को कोई आपसे छीन नहीं सकता। धन क्या है, धन तो नष्ट हो जाएगा। आज ये लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है, आज धन का कोई महत्व नहीं है, नॉलेज का महत्व है, ज्ञान का महत्व है। ज्ञान का महत्व हर देश में, हर काल में बना रहता है, है ना। तो नॉलेज ही धन है, तो ज्ञान को धन से ज़्यादा महत्व है। अगला है, इस कथन में socrates कहते हैं कि प्रश्न को अच्छे से समझ लेना ही आधा उत्तर है।
कोई भी अगर आपसे प्रश्न कर रहा है तो अगर आप उस प्रश्न को अच्छे से समझ लेंगे, यानी आपने आधा उत्तर तो दे ही दिया। एग्जाम में भी यही होता है, मुख्य परीक्षा के समय जो प्रश्न आता है आप पहले उसको अच्छे से पढ़िए, समझिए। अगर आप उसको समझ गए यानी आपने आधा उत्तर तो दे ही दिया। हम हड़बड़ी में उत्तर लिखना शुरू कर देते हैं, जब आधा उत्तर लिख लेते हैं फिर पता चलता है यार ये तो पूछ कुछ और रहा है, हम लिख कुछ और रहे हैं। पूछी उसने विशेषताएं हैं, लिख हम प्रकृति रहे हैं। पूछा उसने अनुप्रयोग है और लिख हम उसकी विशेषता रहे हैं। पूछे उसने प्रकार हैं और लिख हम उसके संबंध में आलोचना रहे हैं, तो गलत हो जाता है। तो सबसे पहले प्रश्न को अच्छे से समझें। जब आप प्रश्न को अच्छे से समझ जाएंगे इसका मतलब कि आधा उत्तर आप दे चुके हैं। ठीक है, लास्ट कथन है, अगर आप अच्छे घुड़सवार बनना चाहते हैं तो सबसे पहले बे, सबसे बेकाबू घोड़े को चुनें, क्योंकि यदि आप इसे काबू कर लेते हैं तो आप सभी घोड़े को काबू कर लेंगे। तो यहाँ पर Socrates इस कथन के माध्यम से कहना चाहते हैं कि अगर आप सबसे बड़ी चुनौती जो आपके जीवन में है आप उसे लें और उसका समाधान करें। अगर आपने अपने जीवन की सबसे बड़ी चुनौती का समाधान कर लिया तो अन्य सभी छोटी मोटी समस्याएं या चुनौतियां तो आप स्वतः ही समाधान हो जाएंगी। आपको उनके लिए अलग से पृथक रूप से प्रयास नहीं करना पड़ेगा। तो अपने जीवन की जो सबसे बड़ी चुनौती है, जो सबसे बड़ा लक्ष्य है, आप उसे चुनें, उसे पूरा करें। अगर आप उसे पूरा करते हैं तो अन्य सभी चुनौतियां, अन्य सभी समस्याएं स्वतः ही समाधान हो जाएंगी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कथन थे Socrates के, है ना। इसके बाद जो भी आपको वीडियो से संबंधित, इस वीडियो से संबंधित डाउट्स हों, आप उसको कमेंट्स बॉक्स में डाल सकते हैं। मैं वहाँ पर आपका इसके साथ साथ ही समाधान करता जाऊंगा, है ना। आगे इसके बाद हम दूसरे थिंकर को लेंगे। अभी हमने दो थिंकर आपके पूरे कर दिए हैं, एक चार्वाक और एक Socrates. इसके बाद हम किसी अन्य थिंकर को लेंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।